अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा, तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए अगर आपको ये नहीं ना चैन था विटे चैन घड़ी माला सब थी मेरे पास में वो क्या होटल के बिल बिल नी भरे ना तो दरम ने सब ले लिया अब एक सोने का दांत बचा है अगर और बिल नी भरे ना तो वो भी तोड़ देगा अगर आप भी ना दूसरे भी कबरे कभी वहां पे भी जाय करो जा तो सकता हूं बेटा लेकिन वो लोग हिंदुस्तानी नहीं है तो आप लोगों को देखता हूं तो बड़ा ही अच्छा लगता है अपने देश की चिठी हो या मिटी हो दोनों कोई देखकर बड़ा सुकून मिलता है तो थोड़ा वक्त बिताने के लिए आप लोगों के पास आजाता हूं वैसे खमरा काफी अच्छा है है अंकल आपका यहां पर कोई रिष्टेदार नहीं है रिष्टेदार हां बेटा यह रिष्टेदार और रिष्टे तो सिरफ हिंदुस्तान में हुआ करते हैं मा बेटे का रिष्टा मुझे अच्छे से याद है जब मेरी मा मुझे चिठी लिखा करती थी न तो उस पर पानी के धब्बे हुआ करते थे तो मैं उससे समझ जाता था कि यह चिठी लिखते वक्त मेरी माँ ज़रूर्ट होई होगी भाई की आखरी चिठी भी मुझे याद है उसने अपनी आखरी चिठी में मुझे बहुत कोसा और अंत में लिख दिया कि अपना ख्याल रखना यह गुस्से में अपनों का फिकर सिर्फ हिंदूस्ता नहीं कर सकते हैं बेटा बहुत साल रहा में यहां पर खाना तो यहां पर भी बहुत है लेकिन मा के निवाली की बात ही कुछ और होती है बस इनी यादों के सहे में अपना वक्त निखाल लेता हूं यहां पर जिंदगी में एक ही गल्ती किये मैंने अपनों को खोकर बस ऐसी गल्ती कोई और न करें अपनी जिंदगी में चलता हूं अंकल हाँ एक स्कुड़ यह लटो यह मेरे पापा ने अपने हाथों से बनाया है आप खाईये खाऊंगा अपना खयाल रखना और एक चीज ध्यान रखना कि जिंदगी में आदमी कितनी भी उचाईयों पर पहुंच आ है रास्ते जाएं वो पैरों के नीचे ही होते हैं आदमी चाहें कितनी भी उचाईयों पर पहुंच आए ना एक अन रास्ते पैरों के नीचे होते हैं कियाजी माँ? येस? में आप यू? माँ माँ प्लीस चेक में वीजा सब्सक्राइं में वेटरेैं नहीं। द Annक कितनी काम चुल cigar र pencil कितनी काम विर्चित को समय। कितनी काम मैं सब्सक्राइब 폴ू स Marinesны लो ची शलकितना विए रच्ते शिवान 2